Hello everyone, welcome back to our channel. Guys, आज का पार्ट इस एफ एफ स्टोरी का लास्ट पार्ट है, इसलिए थोड़ा लॉन्ग बनाया है, क्योंकि अगर मैं रेगुलर लेंथ की वीडियो बनाती तो सिर्फ एक चैप्टर ही नरेट करने के लिए रह जाता, इसलिए इसी वीडियो में मैंने पूरी बाकी की स्टोरी भी कवर कर ली है। ओके, तो please enjoy the video explanation और अपने comments mere saath ज़रूर share karna। और जो कोई भी इस चैनल पर नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो अब चलिए आप सबका और ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आज का वीडियो एक्सप्लेनेशन हम शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि विंग मिसेस लैन को उनकी गलती का एहसास करवाता है, जो चीज़ जानकर और समझकर मिसेस लैन को बहुत दुख होता है और चैन से विंग को बचाने के लिए वो खुद चैन की चलाई गोली के सामने आ जाती है और विंग को लगने वाली गोली वो खुद अपने ऊपर ले लेती हैं और अफसोस करती हैं कि अब उन्हें अपनी गलती सुधारने का मौका नहीं मिल पाएगा और वो लंजा के साथ नहीं रह पाएंगी। वहीं लंजा पुलिस ऑफिसर्स के साथ विंग को वेयर हाउस में ढूंढने आता है, जहां चैन लंजा के सामने ही विंग को गोली मार देती है और लंजा ये सब देखकर पागलों की तरह भागते हुए विंग और मिसेस लैन को लेकर हॉस्पिटल आता है और उन दोनों की हालत के लिए खुद को ब्लेम करता है। वहीं अगले दिन हॉस्पिटल में हाउशवान को होश आता है तो वो खुद को अनजान जगह पर पाता है, जहां उसकी बॉडी पे ड्रिप्स की ट्यूब अटैच थी, जिसे फील करते हुए हाउशवान हल्की आवाज़ में पूछता है कि वो कहाँ है। जो आवाज़ सुनकर जियांग फौरन आकर हाउशवान को गले लगाकर कहता है कि उसे लगा था कि वो हाउशवान को खो ही देगा। जहां जियांग को अपने सामने देखकर हाउशवान जियांग की पीठ को थपथपाते हुए कहता है कि उसे भी यही लगा था कि वो नहीं बच पाएगा क्योंकि किसी ने उसके सिर पर वार किया था, पर वो यहाँ हॉस्पिटल कैसे पहुंचा। जिस पर जियांग बताता है कि चैन ने हाउशवान और विंग को किडनैप करवाया था और लंजा ने उन दोनों के साथ साथ मिसेस लैन को भी चैन से बचाया, लेकिन कुछ बहुत बुरा होने वाला है। ये कहते हुए जियांग के आंसू बहने लगते हैं, जिसे देख हाउशवान जियांग को समझाते हुए कहता है कि सब ठीक हो जाएगा। उसी हॉस्पिटल के दूसरी साइड विंग की मॉम लंजा का कॉल रिसीव करते ही हॉस्पिटल डेरन के साथ फौरन आकर लंजा से विंग का हाल पूछती है, जिस पर लंजा कहता है कि उसकी मॉम और विंग अभी तक इमरजेंसी वार्ड में ही हैं। लंजा को भी कल रात से उन्हें मिलने नहीं दिया क्योंकि उन दोनों का ही बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो चुका है, जो सुनकर विंग की मॉम रोने लगती है। फिर डेरन पूछता है कि उस साइको का क्या हुआ जिसने विंग को गोली मारी थी, तो लंजा इस पर कहता है कि विंग को गोली मारने के अगले ही पल वो पुलिस की गोली से मारी गई। तभी डेरन लंजा का कॉलर पकड़ते हुए कहता है कि फिर वो क्यों नहीं मर गया, क्योंकि विंग के साथ इतना बुरा सिर्फ लंजा की वजह से ही हुआ है। जिस पर लंजा खुद को डेरन से बचाने की कोई कोशिश नहीं करता, लेकिन विंग की मॉम आगे बढ़कर दोनों को एक दूसरे से अलग करते हुए डेरन से कहती है कि इन सब में लंजा की कोई गलती नहीं है।
वहीं विंग की मॉम का कहा सुनकर लंजा ज़मीन पर अपने घुटनों के बल गिरकर रोते हुए कहता है कि ये उसी की गलती है, क्योंकि उसने अगर विंग को अपने पास वापस ना आने दिया होता तो उसके साथ ये सब कुछ नहीं होता। वो एक मॉन्स्टर है जो किसी का प्यार डिजर्व नहीं करता, खासतौर पर विंग का, जिसके साथ उसने इतना बुरा किया है। लंजा को इस तरह बोलता और रोता देख विंग की मॉम भी लंजा के बराबर बैठते हुए उसे गले लगाकर कहती है कि ये लंजा की गलती नहीं है और ना ही वो मॉन्स्टर है। विंग की मॉम लंजा को समझाते हुए शांत करने की कोशिश कर ही रही होती है कि एक नर्स इमरजेंसी वार्ड से बाहर आकर कहती है कि दोनों में से एक पेशेंट को होश आ गया है, जिस पर लंजा कंफ्यूज्ड लुक के साथ नर्स को देखते हुए सोचता है कि आखिर कौन होश में आया होगा, उसकी मॉम या विंग। और ये सोचते हुए लंजा नर्स को चुपचाप फॉलो करता है, जहां दोनों के ही रूम की तरफ बढ़ते हुए लंजा मन में सोचता है कि वो किसे होश में चाहता है, अपनी मॉम को या अपने प्यार को। तभी विंग के रूम के पास पहुंचकर लंजा नर्स से पूछता है कि क्या विंग होश में आया है, जिस सवाल पर नर्स उसके साथ वाले रूम की तरफ इशारा करते हुए कहती है कि होश लंजा की मॉम को आया है। और ये कहकर नर्स लंजा को मिसेस लैन के रूम में छोड़कर बाहर चली जाती है, जहां लंजा को अपनी मॉम बेड पर थकी और कमजोर लेटी हुई दिखती है। मॉम, लंजा अपनी मॉम को पुकारता है, जो सुनकर मिसेस लैन अपना सिर घुमाकर लंजा की तरफ देखती है, जहां अपनी मॉम से नजरें मिलते ही लंजा अपने मन में सोचता है कि अभी उसकी मॉम उस पर चिल्लाएगी और उसे मॉन्स्टर कहकर पुकारेगी और साथ ही लंजा को नफरत भरी नजरों से देखेंगी। पर सरप्राइजिंगली लंजा को अपनी मॉम के फेस पर रिग्रेटफुल एक्सप्रेशंस दिखाई देते हैं। तभी मिसेस लैन अपना हाथ बढ़ाकर लंजा का नाम लेती है, जिसे सुनकर लंजा फौरन अपनी मॉम का हाथ पकड़ लेता है और उनके पास बैठते हुए अपनी मॉम के चेहरे की तरफ देखता है, जहां मिसेस लैन की आंखों में आंसू थे। जिसके बाद अपनी आंखों में आंसू लिए लंजा की मॉम लंजा के गाल को छूते हुए कहती है, मेरा बच्चा, जिसे सुनते ही लंजा की भी आंखों से आंसू बहने लगते हैं और वो मन में खुश होते हुए सोचता है कि उसकी मॉम ने लाइफ में पहली बार उसे अपना बच्चा कहा है, उसकी मॉम ने उसे अपना बेटा कहा है। तभी मिसेस लैन रिग्रेटफुल टोन में रोते हुए कहती है कि वो सॉरी है जो कुछ भी उन्होंने लंजा के साथ किया, उन्हें लंजा को इस तरह बुरा ट्रीट नहीं करना चाहिए था और वो बेवजह ही अपने ही बेटे से नफरत करती आई। वो एक अच्छी मॉम नहीं बन पाई, जिस बात का आज उन्हें दुख हो रहा है और उन्हें इस बात का भी दुख हो रहा है कि उन्हें अपनी गलती का एहसास इतनी लेट हुआ। और ये कहते हुए मिसेस लैन नॉन स्टॉप रोती रहती है, जिसे देख लंझा भी रोते हुए कहता है कि वो भी एक अच्छा बेटा नहीं बन पाया और अपनी मॉम को हार्श वर्ड्स कहे, जिस पर मिसिस लैन लंजा के आंसुओं को पोंछते हुए कहती है कि लंजा हमेशा से ही एक अच्छा बच्चा था, पर उसके डैड की वजह से वो लंजा की अच्छाई देख ही नहीं सकी। और मिसिस लैन को तो तब अपनी गलतियों का रियलाइजेशन हुआ जब विंग ने उनकी आंखों पर गिरा पर्दा हटाया और उन्हें उनकी गलतियां रियलाइज करवाई। और अब मिसिस लैन को इस दुनिया से जाने का कोई दुख नहीं है, वो बस लंजा को बताना चाहती थी कि वो अपने बेटे से प्यार करती हैं। जिसके बाद एक पॉज लेकर मिसिस लैन लंजा का हाथ थामते हुए आगे कहती हैं कि अब लंजा की लाइफ में एक ब्यूटीफुल इंसान है, तो अब अगर मिसिस लैन को कुछ भी होता है तब भी मिसिस लैन चाहती हैं कि उनका बेटा दुखी ना हो और अपनी लाइफ में हमेशा खुश रहे। जो सुनकर लंजा डरी नज़रों से अपनी मॉम को देखते हुए कहता है कि उसकी मॉम को कुछ नहीं होगा और वो दोनों अब से एक अच्छे मॉम और सन की तरह हमेशा साथ रहेंगे और अपना रिलेशनशिप अच्छा बनाएंगे। जहां लंजा की बातें सुनकर मिसिस लैन स्माइल करती हैं और लंजा को फुल ऑफ लव से देखते हुए कहती हैं कि वो इस वक्त सबसे ज़्यादा खुश हैं, जो खुशी उन्हें आज तक फील नहीं हुई थी। और लंजा का ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आज उसकी मॉम सिर्फ लंजा की वजह से ही इतनी खुशी फील कर रही हैं, इसलिए अब उन्हें और कुछ नहीं चाहिए। जो कहकर मिसिस लैन अपनी आंखें बंद कर लेती हैं और उनका हाथ लंजा के हाथ से फिसलकर नीचे गिर जाता है, जो देखकर लंजा पैनिक होकर अपनी मॉम को आवाज़ें देने लगता है और फ़ौरन इमरजेंसी बेल प्रेस करके डॉक्टर और नर्स को बुलाता है। जहां मिसिस लैन को अच्छे से चेक करने के बाद डॉक्टर लंजा को बताते हैं कि मिसिस लैन अब नहीं रही, जो सुनते ही लंजा अनकंट्रोलेबली रोने लगता है और अपनी मॉम को हिलाते हुए कहता है कि क्यों क्यों वो अब लंजा को छोड़ गई, वो नहीं जा सकती, वो लंजा से पूरी लाइफ नफरत कर सकती हैं, पर वो बस जाग जाएं। क्यों उन्होंने अभी लंजा को अपना बेटा कहा जब वो उसे छोड़कर जाने वाली थी। लंजा रोते हुए अपनी मॉम से शिकायत करता रहता है पर उसे मिसिस लैन से कोई जवाब नहीं मिलता क्योंकि वो अब जा चुकी थी। दूसरी तरफ हाउशवान के रूम में जियांग हाउशवान का पूरा ख्याल रखते हुए उसे अपने हाथ से खाना खिला रहा था, जिसे देख हाउशवान स्माइल करते हुए जियांग को टीज करता है कि उसे लगता है कि थोड़े-थोड़े महीनों में उसे किडनैप हो जाना चाहिए या बीमार पड़ जाना चाहिए, जो सुनकर जियांग हाउशवान को हिट करते हुए कहता है कि वो ऐसी कोई विश कैसे कर सकता है। इस किडनैपिंग की वजह से लंजा ने अपनी मॉम को खो दिया और विंग अभी तक होश में नहीं आया है, जो कहकर जियांग रोने लगता है और हाउशवान जियांग को गले लगाकर सॉरी कहता है और अपनी बात पर बुरा फील करते हुए आगे कहता है कि उसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। लंजा इस वक्त अपनी मॉम को खोकर और विंग को कोमा में पाकर पूरी तरह से मैस हुआ पड़ा है, वो बस दिखाता नहीं है, लेकिन ये बात हाओ शुआन बहुत अच्छे से जानता है। हाओ शुआन की बात सुनकर अपना मुंह हाओ शुआन के सीने में छुपाते हुए जियांग कहता है कि वो विंग को बहुत मिस कर रहा है, बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है कि तभी रूम का डोर तेज़ी से खुलता है और हाओ शुआन की मॉम अंदर एंटर करती हैं, जिसे देख जियांग फौरन हाओ शुआन से दूर होकर अपना बैग उठाकर हाओ शुआन से कहता है कि वो बाद में आएगा। पर हाओ शुआन फौरन जियांग का हाथ पकड़कर पूछता है कि वो उसकी मॉम की वजह से रूम छोड़कर क्यों जा रहा है। दरअसल पिछले कुछ दिनों से ऐसा ही हो रहा था। हाओ शुआन की मॉम के आते ही जियांग चुपचाप वहां से चला जाया करता था, इसलिए आज जियांग को जाने से रोकते हुए हाओ शुआन जियांग से कहता है कि उसका ऐसा करना हाओ शुआन को अनॉयड फील करवाता है। फिर हाओ शुआन अपनी मॉम की तरफ देखकर कहता है कि अगर उन्हें जियांग को हाओ शुआन के पास देखकर प्रॉब्लम होती है तो उन्हें घर वापस चले जाना चाहिए। वो अपनी मॉम की रिस्पेक्ट करता है और प्यार भी, लेकिन उसकी मॉम को भी हाओ शुआन के फैसले को रिस्पेक्ट देनी चाहिए, क्योंकि जियांग ही वो इंसान है जिसे हाओ शुआन प्यार करता है और वो सिर्फ उसी के साथ रहना चाहता है। तो उसकी मॉम या तो उन्हें अपनी ब्लेसिंग्स दें या उन्हें अकेला छोड़ दें, जो सुनकर जियांग प्राउडली हाओ शुआन को देखकर स्माइल करता है और हाओ शुआन की मॉम एक गहरी सांस छोड़कर सोफे पर बैठते हुए ड्रामेटिक टोन में कहती हैं कि इतना सब कहने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि रोज़ प्रेग्नेंट है, जो न्यूज़ जियांग और हाओ शुआन पर बॉम्ब की तरह गिरती है। और हाओ शुआन एक्साइटेड होकर पूछता है, क्या इसका मतलब अब मुझे उससे शादी नहीं करनी पड़ेगी? जिस पर हाओ शुआन की मॉम कहती हैं कि वो इस बात को मानने से नफरत करती हैं, पर सच यही है कि अब उनकी शादी नहीं होगी। फिर वो जियांग की तरफ देखकर कहती हैं कि अब अगर जियांग ने फ्यूचर में कोई भी गलती करी या हाओ शुआन को दुख पहुंचाया तो वो अपने सामने एक क्रेजी मॉम को खड़ा पाएगा, जो सुनकर जियांग खुशी से हंसने लगता है। जिस पर हाओ शुआन की मॉम आगे कहती हैं कि उन्हें रियलाइज हो गया है कि प्यार सबसे ज़्यादा मैटर करता है और यही सही होता है कि आप अपने प्यार के साथ रहो जो आपको रिटर्न में प्यार दे सके। उफ, ये प्यार भी ना, ये कहकर हाओ शुआन की मॉम रिलैक्स होकर सोफे पर बैठ जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ विंग की मॉम लंजा से कहती हैं कि उसे घर चले जाना चाहिए क्योंकि वो हॉस्पिटल से घर ही नहीं गया है जब से उसकी मॉम। तभी विंग की मॉम अपनी अधूरी बात कहकर ही बीच में रुक जाती हैं, जिस बात का मतलब समझते हुए लंजा झूठ कह देता है कि वो ठीक है और चाहता है कि वो पहला इंसान हो विंग से मिलने वाला जब वो होश में आएगा। पर सच तो ये था कि लंजा डरता था कि कहीं वो यहाँ से गया तो विंग को भी ना खो दें। जहाँ लंजा के जवाब पर विंग की मॉम सिर्फ ओके कहती हैं और लंजा सोचता है कि अपनी मॉम को खोने का दुख वो ऑलरेडी झेल रहा है जो उसे अंदर ही अंदर मार रहा है, तो विंग का दुख वो एक पल के लिए भी नहीं झेल पाएगा। लंजा अपने ही ख्यालों में था कि तभी उसे विंग की मॉम की आवाज़ अपने कानों में पड़ती सुनाई देती है।
जो अपनी जगह से उठते हुए लंजा से कहती है कि वो खुद को संभाले और अब वो बाहर कुछ खाने का लाने जा रही हैं। थोड़ी देर में डेरन भी आ जाएगा। ये कहकर वो रूम से बाहर चली जाती हैं और लंजा एक गहरी सांस भरकर अपना फोरहेड विंग के हाथ पर रख देता है और धीमी आवाज में कहता है, विंग तुम उठ क्यों नहीं रहे? क्या तुम भी मुझे छोड़कर जाने वाले हो? तुमने कहा था कि तुम मुझे प्रोटेक्ट करोगे, मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगे, मुझसे प्यार करोगे, तो फिर तुम उठ क्यों नहीं रहे हो? विंग, मुझे लगता है कि मैं बीमार होता जा रहा हूँ और जल्दी ही मर जाऊँगा, तो प्लीज़ उठो और मुझे बचा लो। और ये कहते हुए लंजा के आंसू उसकी आंखों से बह जाते हैं। फिर लंजा विंग के फेस की तरफ देखकर मन में सोचता है कि वो विंग को कितना मिस कर रहा है। एक हफ्ता हो चुका है लंजा की मॉम को गुजरे हुए, पर विंग अभी भी होश में नहीं आया है। यहाँ तक कि हाउ शुआन भी डिस्चार्ज हो गया है। जियांग ने उसका इतना अच्छे से ख्याल रखा, पर लंजा अभी भी यही है, विंग के होश में आने का इंतजार कर रहा है, जहां डॉक्टर ने कंफर्म कर दिया है कि विंग अब खतरे से बाहर है और वो कभी भी होश में आ सकता है। जो सब सोचते हुए लंजा अपने मन में कहता है कि वो अपनी लाइफ विंग के बिना सोच भी नहीं सकता। वो विंग के बिना उदास और अकेला हो जाएगा, उसकी लाइफ मीनिंगलेस हो जाएगी। और ये अपने मन में कहकर लंजा विंग के हाथ पर किस करता है कि तभी डेरन अपनी बोहें सिकोड़े रूम में एंटर करता है और लंजा से रूडली कहता है कि उसे अब घर चले जाना चाहिए, जिस पर लंजा पूछता है कि वो क्यों जाए। तो इस पर डेरन कहता है कि लंजा कई दिनों से आराम नहीं कर पाया, ठीक से खाना नहीं खाया, यहाँ तक कि बाथ लेने घर भी नहीं गया। तो अगर विंग को होश आया और उसने लंजा को इस हाल में देखा तो उसे कैसा फील होगा। और वैसे भी विंग का ख्याल रखने के लिए लंजा को हेल्दी रहना होगा। जहां डेरन की बात सुनकर लंजा हैरानी से डेरन की तरफ देखते हुए पूछता है कि वो इतना स्ट्रेंज बिहेव क्यों कर रहा है, जिस पर डेरन कहता है कि उसे ये एहसास हो गया है कि विंग के लिए लंजा ही सही पार्टनर है और डेरन विंग के सामने एक बुरा इंसान नहीं बनना चाहता, खास तौर पर उन दोनों ने कितना कुछ झेला है वो जानने के बाद। तो अब लंजा घर जाकर थोड़ा अपना ख्याल भी रखे। पर इस पर भी लंजा कहता है कि वो विंग को छोड़कर नहीं जा सकता। तभी रूम में हाउशुआन और जियांग एंटर करते हुए कहते हैं कि वो भी यहाँ विंग का ख्याल रखेंगे, इसलिए लंजा जा सकता है। जहाँ जियांग और हाउशुआन को अपने सामने देखकर लंजा घर जाने के लिए मान जाता है और अपनी जगह से उठकर विंग के फोरहेड पर किस करके सीधे घर चला जाता है। वहीं घर जाकर अपने कमरे के चेयर पर रेस्ट करते हुए लंजा बस छत की तरफ देखकर विंग के साथ बिताए इस घर में अपने दिनों के बारे में सोचने लगता है, जो घर पूरा विंग की यादों से भरा था।
जहाँ लंजा ने विंग को फोर्सफुली अपना बनाया था, जहाँ हर रात वो विंग के साथ इंटीमेट होता था और वो कैसे विंग के साथ बिहेव किया करता था। लंजा को वो रात भी याद आती है जब विंग लंजा के पास लौट कर आया था और उसे प्रोटेक्ट करने का वादा भी किया था। जिन सारी मेमोरीज को याद करके लंजा रोते रोते ही वहीं सो जाता है। अगले दिन उठकर लंजा नोटिस करता है कि वो बहुत अच्छा फील कर रहा था। उसे पता नहीं क्यों, पर एक खुशी महसूस हो रही थी। फिर खुद को चीयर अप करके लंजा घर को थोड़ा समेट कर जैसे ही शावर लेकर बाहर आता है, उसका फ़ोन रिंग करने लगता है। पर लंजा फ़ोन पिक ना करके रेडी होने का सोचता है, पर फ़ोन लगातार रिंग करने लगता है, जिससे अनॉयड फील करके लंजा फ़ोन पिक करने का डिसाइड करता है, जो कॉल हाउशवान का था, जिसे देखकर लंजा सोचता है कि आखिर हाउशवान उसे इस तरह कॉल क्यों कर रहा है। जहां कॉल रिसीव करते ही हाउशवान एक्साइटेडली बताता है कि विंग को होश आ गया है। वहीं हॉस्पिटल में विंग की मॉम विंग को प्यार कर करके अनॉयड फील करवा रही थी, मानो वो तीन साल का बच्चा हो, जिस पर विंग अपनी मॉम को उसे इतना टच करने को मना करते हुए सोचता है कि वो जानता है उसकी मॉम उसके होश में आने पर बहुत खुश है, लेकिन होश में आने के बाद अपने सामने लंजा को ना पाकर विंग उदास था और परेशान भी कि कहीं लंजा को कुछ हुआ तो नहीं ना। तभी सारे विंग से एक एक करके कहते हैं कि वो सभी विंग को होश में पाकर बहुत खुश हैं, जिस पर विंग स्माइल करता है। ठीक उसी वक्त हाउशवान रूम में एंटर करता है और विंग की नजरें लंजा को ढूंढने लगती है, जिसे वहां ना देखकर विंग फाइनली पूछ ही लेता है कि लंजा कहाँ है, जिस पर सारे एक साथ गहरी सांस भरते हैं और हाउशवान कहता है कि लंजा बस आने ही वाला है। जिसके बाद विंग की मॉम विंग से कहती है कि उसका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि लंजा अपनी मॉम खो चुका है। जो बात सुनकर विंग शॉक्ड होते हुए सोचता है कि अपनी मॉम को खोकर लंजा कितना दुखी होगा और उस वक्त विंग भी उसके पास नहीं था लंजा को संभालने के लिए। जिसके बाद विंग चैन के बारे में पूछता है तो हाउशवान बताता है कि वो पुलिस के हाथों मारी गई, जो सुनकर विंग चैन को कर्ज करते हुए कहता है कि वो सच में पागल थी। फिर थोड़ी देर बात करने के बाद विंग की मॉम सबको लेकर रूम से बाहर चली जाती है ताकि विंग थोड़ा आराम कर सके और सबके जाते ही विंग खुद को चादर से कवर करके पाउट बनाते हुए खुद से बड़बड़ाता है, लंजा मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ। तभी रूम का डोर ओपन होता है और अपने सामने लंजा को देखकर विंग एक बड़ी सी स्माइल के साथ लंजा का नाम लेता है और लंजा भागकर विंग को टाइटली हक करके कहता है कि अब वो फाइनली साथ हैं। फिर लंजा विंग को कुछ भी कहने से मना करते हुए वैसे ही चुपचाप हक किए रहने को ही कहता है, जिसे सुनकर अपने हक को और टाइट करते हुए विंग की आंखों से आंसू बहने लगते हैं, जहां वो फील करता है कि लंजा भी रो रहा था। तभी विंग अपना हक ब्रेक करके लंजा के आंसू पोंछते हुए पूछता है कि उसे क्या हुआ है, वो रो क्यों रहा है, तो लंजा विंग के हाथों को किस करते हुए कहता है कि उसने विंग को बहुत मिस किया, जिस पर विंग भी कहता है कि वो भी लंजा को मिस कर रहा था। जिसके बाद विंग लंजा की मॉम के लिए सॉरी फील करते हुए कहता है कि वो आज उन्हीं की वजह से जिंदा है, क्योंकि उन्होंने विंग पर चली गोली खुद पर ले ली थी। जिस पर विंग को अच्छा फील करवाते हुए लंजा स्माइल के साथ कहता है कि उसे यकीन है उसकी मॉम जहां भी होगी खुश होंगी। और अब लंजा भी विंग को वापस पाकर बहुत खुश है। जो सुनकर विंग लंजा का हाथ पकड़कर कहता है कि वो लंजा से कुछ कहना चाहता था और डर गया था कि शायद अब विंग को अपनी बात लंजा से कहने का कभी मौका नहीं मिल पाएगा। और वो बात ये है कि विंग अपने पूरे दिल से लंजा को प्यार करता है और अब उसके बिना एक दिन नहीं रह सकता। जिस पर लंजा कहता है कि वो भी विंग से बहुत प्यार करता है और ये कहकर लंजा की नज़र विंग के लिप्स पर पड़ती है, जिसे फील करके विंग अपने ही लिप्स पर बाइट करता है और लंजा विंग को ऐसा करते देख कहता है कि वो विंग को किस करना चाहता है और अपना सिर धीरे धीरे विंग की तरफ झुकाने लगता है, जो देखकर विंग अपनी आंखें बंद कर लेता है और दोनों एक दूसरे को पैशनेटली किस करने लगते हैं। अब दो साल बीत चुके थे। जियांग विंग के वाइट सूट को टच करते हुए विंग को कॉम्प्लीमेंट दे रहा था कि वो इस सूट में कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है। फिर जियांग अपनी टमी को टच करते हुए आगे कहता है, ओ गॉड, मेरा मन तो दोबारा शादी करने को कर रहा है। तो सुनकर विंग स्माइल करता है, हाँ आज विंग का वेडिंग डे है, जब वो आज ऑफिशियली मिसेस लैन बन जाएगा और ये वो नाम है जिस नाम से लंजा उसे रोज टीज करता था। ये दो साल लंजा और विंग के लिए आसान नहीं थे। इन दो सालों में उन्होंने कई बार ब्रेकअप किया, फिर उतनी ही बार साथ आ गए। ये दो साल लंजा के लिए थोड़ा ज़्यादा मुश्किल थे, क्योंकि अपनी मॉम को खोकर लंजा पूरी रात रोता रहता था या फिर ड्रंक हो जाया करता था। तो देखकर विंग को बुरा लगता था कि वो लंजा का दुख दूर नहीं कर पा रहा था और जब भी लंजा बाहर से ड्रंक होकर आता था तो विंग उससे बहुत ज़्यादा लड़ा करता था, क्योंकि वो लंजा को इस तरह खुद को तकलीफ पहुंचाते नहीं देख पाता था। पर बाद में सब बदल गया, चीज़ें सुधरने लगी जब लंजा ने विंग को प्रपोज किया। जो दिन विंग कभी भूल नहीं सकता, वो सब अरेंजमेंट्स बहुत रोमांटिक था। वहीं जियांग और हाउशवान की शादी एक साल पहले ही हो चुकी है और इस वक्त जियांग फाइव मंथ्स प्रेग्नेंट है। ये सब बातें सोचकर विंग जियांग की दोबारा शादी करने वाली बात पर कहता है कि ये तो खुशकिस्मती है कि शादी बस एक बार होती है। विंग के टीज करने पर जियांग एक ठंडी आह भरकर कहता है, तुम सही हो विंग, ये तो शुक्र मनाने की बात है कि शादी और शादी की रात बस एक बार ही आती है। जो सुनकर विंग ब्लश करता है और शाइली जियांग से पूछता है कि उसके कहने का क्या मतलब है, जिस पर जियांग विंग को आंख मारते हुए कहता है कि वो अच्छे से जानता है कि जियांग का क्या मतलब है और अब उसे भी अपनी वेडिंग नाइट आज पूरी तरह से enjoy करनी चाहिए। जो सुनकर विंग प्यार से जियांग को हिट करता है तो जियांग दर्द होने का नाटक करते हुए कहता है कि अगर हाओ शुआन ने देख लिया तो विंग को जेल करवा देगा। जो कहते ही जियांग और विंग दोनों ही हंसने लगते हैं। तभी विंग की मॉम रूम में एंटर करके कहती हैं कि वेडिंग सेरेमनी बस शुरू होने वाली है और विंग को वेडिंग सूट में इतना ब्यूटीफुल देखकर विंग की मॉम इमोशनल होकर कहती है कि उन्होंने उम्मीद नहीं की थी कि ऐसा दिन भी आएगा, जिस पर विंग भी इमोशनल होकर अपनी मॉम को हग कर लेता है और उसकी मॉम विंग से हग ब्रेक करके उसका हाथ थामकर विंग से स्माइल के साथ बाहर चलने को कहती है, जहां आइल पे से चलकर विंग लंजा के पास जाता है और वो दोनों अपने अपने वेडिंग वाउज लेते हैं। फिर प्रीस्ट उन्हें रिंग एक्सचेंज करने का कहकर विंग और लंजा को हस्बैंड एंड हस्बैंड अनाउंस करते हैं और एक दूसरे को किस करने को कहते हैं, जो सुनकर लंजा फौरन विंग को अपनी तरफ खींचकर उसे पैशनेटली किस करता है और ये देखकर वहां बैठे सारे गेस्ट क्लैप करते हैं। फिर अपने किस को ब्रेक करके लंजा विंग के कान में कहता है, विंग आज की रात बहुत लंबी और स्वीट होने वाली है, जो सुनकर विंग ब्लश करता है। वेडिंग की सारी रिचुअल्स होने के बाद विंग और लंजा अपने उस स्वीट में आ जाते हैं जो उनकी वेडिंग नाइट के लिए प्रिपेयर किया गया था, जिसमें एंटर करते ही विंग खुश हो जाता है क्योंकि पूरा रूम बहुत ब्यूटीफुली डेकोरेटेड था, खासतौर पर बेड जो फ्लावर से बहुत ब्यूटीफुली सजाया हुआ था, जो देखकर विंग कहता है कि ये सब कितना ब्यूटीफुल है, जो सुनकर लंजा चकल करता है और विंग लंजा को चकल करता सुनकर फौरन उसे देखते हुए कहता है कि वो शावर लेने जा रहा है, जिस पर लंजा स्मर्क करते हुए सिर्फ ओके कहता है, जो रिएक्शन देखकर विंग सोचता है कि आखिर लंजा के दिमाग में चल क्या रहा है। और जब विंग शावर लेकर बाहर आता है तो रूम में लंजा नहीं था, जिस मौके का फ़ायदा उठाकर विंग फ़ौरन अपना नाइट सूट पहन लेता है कि ठीक तभी रूम का डोर ओपन करके लंजा अंदर एंटर करता है और उन दोनों के बीच में एक खामोशी छा जाती है, जहां लंजा की आंखें सिर्फ विंग की बॉडी को घूरे जा रही थी और उसके खुद की बॉडी से पानी टपक रहा था, जिसे देख के लग रहा था वो स्विमिंग करके आया है। लंजा को देखकर विंग फौरन बेड पर जाकर लेट जाता है और खुद को ब्लैंकेट से कवर कर लेता है, जहां उसे अच्छे से पता था कि लंजा अभी उसके पास आ जाएगा। और जैसा विंग ने सोचा था ठीक वैसे ही लंजा विंग के पास आकर विंग को उसकी कमर से पकड़कर अपनी तरफ करके लंजा विंग के ऊपर आ जाता है और विंग को थैंक यू कहता है, जो सुनकर विंग गल्प करता हुआ पूछता है कि लंजा उसे थैंक यू क्यों कह रहा है, जिस पर लंजा एक स्माइल के साथ कहता है, थैंक यू विंग, मेरा बनने के लिए, मेरे इतने बुरे बिहेवियर के बाद भी मुझे प्यार करने के लिए, मेरा वाइफ बनने के लिए, मेरे फ्यूचर चिल्ड्रन का मदर बनने के लिए, और सबसे बड़ा थैंक यू इस मॉन्स्टर को एक परफेक्ट जेंटलमैन बनाने के लिए। लंजा की बात पूरी होते ही वो दोनों हंसने लगते हैं, जिस पर हंसते हुए विंग कहता है कि उसके पास चॉइस ही क्या थी। पहले लंजा ने फोर्सफुली उसे अपना बना लिया, फिर उसी फोर्स से उसने विंग का दिल भी उससे छीन लिया और विंग सब कुछ प्यार के लिए करता गया। जिसके बाद दोनों फिर से एक दूसरे को आई लव यू कहकर किस करने लगते हैं और लंजा का एक हाथ विंग की लोअर बॉडी पर घूमने लगता है, जिसे एंजॉय करते हुए विंग सोचता है कि लंजा इस दुनिया का वो इंसान था जिसके साथ वो कभी भी नहीं होना चाहता था, पर आज वो उसके सिवा किसी का नहीं हो सकता। और विंग नहीं जानता कि कब और कैसे लंजा ने विंग का दिल चुरा लिया। विंग लंजा का प्रॉस्टिट्यूट था, पर प्यार ने उसे सब भुला दिया, क्योंकि प्यार सबसे बड़ी ताकत रखता है और विंग को कुछ भी किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि अब वो बस लंजा का है हमेशा के लिए। जिसके बाद लंजा का प्रॉमिस किया लॉन्ग एग्जॉस्टेड और फुल ऑफ स्वीटनेस से भरी वेडिंग नाइट वो दोनों एंजॉय करते हैं और इसी लव की स्वीटनेस के साथ ये एफ एफ स्टोरी भी यही पूरी होती है। तो गाइज अपने comments के थ्रू मुझे प्लीज़ बताइएगा कि आपको ये एफ एफ स्टोरी कैसी लगी। और अगर आप सबको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो इस वीडियो पर अपने लाइक्स भी ज़रूर दे देना। और जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो अपलोड की नोटिफिकेशन आप सब तक फ़ौरन पहुंच सके। तो गाइज़ नेक्स्ट एफ एफ स्टोरी मैं टेम्ड शेयर करूंगी। वो एक शॉर्ट स्टोरी है जो आई थिंक टेन या इलेवन पार्ट्स में कंप्लीट हो जाएगी। फिर टेम्ड के बाद मैं आप सबको बताऊंगी कि मैं कौन सा नया एफ एफ स्टोरी स्टार्ट करूंगी। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं जल्द लौटूंगी न्यू एफ एफ स्टोरी के साथ। तब तक के लिए बाय।